हलो वेलकूम फ्रेंट्स आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन नियोज और मैं हूँ आप सबकी होस्ट्रिप्टीड वफर से लेकर आई हूँ आप के लिए ये हमारा खास प्रोग्राम जहां हम बात करने वाले हैं बॉलिबोट अभी नीद्री हीमा मालिनी के बारे में वल हीमा का डान्स हीमा का लाजवाब अंतास हीमा के रूप बहुत निराले होते हैं हीमा मालिनी के बेहत खोपसरे डान्स के कुछ बहुत दरकश नसारे आप एक बफर से हम आपके बीच पेश करने वाले हैं तो आईए देखते हैं हीमा का वो डांस उत्तर प्रदेश में विधान सभाद चुनाप होने से पहले कैसे उनके एक्स्प्रेशन डांस के साथ पर लोगों को दिवाना कर रहे हैं माथुरा की ये संसत यानि कि भारतिय जन्ता पाड़ी से सालों से जुड़े रहने वाली हीमा हीम योगी के लिए तो उनी के नित्रित्तों के साथ इस बार विधान सभाद चुनाप के लिए तैयार है लेकि हेमा मालिनी ने अपने जिंदगी में फिल्मों को लेकर अपना दिल्शस दिखाना कभी नहीं कम कि अपने ही पुराने गाने पर हीमा फिर ते रखती नजर देखिए जरा उनका एक्स्प्रेशन बॉलेवूट इंडस्ट्री में देखा जाए तो अभी नेत्री हेमा मालिनी के डांस की चर्चा हमेशा हुई है अब ये कोई और नहीं सूपर डांसर शो था जिसके सीजन में एक सीजन में हेमा मालिनी बीते साल पहुची है और बहाँ पर हेमा मालिनी ने कुछ ऐसे अपने लटके जटके दिखा है अपने ही सूपर हिट सौंग मेरे नसीब में तू है कि नहीं इस गाने पर यहाँ इस गाने पर हेमा ने लटके जटके दिखा है क्योंकि वहाँ इंक पंदस्टन हीमा को डांस करनी के लिए मजबूर कर वैठी हीमा को इतना वो मजबूर कर वैठी हीमा खुद को रोख ही नहीं पाई उसी दोरां हेमा ने इस चोटी बच्ची को स्टच पर एक्स्प्रेशन देते वे देख खुद भी शौक्ट रह गई हेमा ने ऐसे एक्स्प्रेशन दिये मानो 73 साल की हेमा कुछ समय के लिए बिल्कुल छोटी बच्ची बन गई हो छोटी बच्ची को देखकर हेमा इस तरह से छोटी बच्ची की तरह रियाक्ट करती नज़रा तसकी आप जाते ही हैं मधुरा से हेमा मारिनी जो है जन्ता को संबोधित करेंगी क्योंकि भारती है जन्ता पार्टी की तरफ से सीम योगी की सरकार एक पाफिर आए इसके लिए हेमा पूरी तीरी चोटी लगा देंगी ऐसे में हेमा का वर उन्हीं दुनिया की तरफ छोटी बच्ची के लिए ये प्यार दे कर लोग काफी खुश होते हैं आज भी उनकी अंदर का दच बना उनका चुर्बला अंदास विंदास डान्स कभी भी उनके अंदर खत्म नहीं हुआ और ये कुछ तस्पीरे इसका सबूत है तो सारी में उचक उचक कर एक्स्प्रेशन देती भी डान्स करती भी हेमा का अंदास आपने देखा इस शो के सरी है बलहाल वक्त हो गया है आपसे इज्यासत लेने ऐसे ही हेमा के एक्स्प्रेशन्स हम आपको दिखाएंगे आगे के रिपोर्ट्स ले बलहाल लेंगे ज्यासत लेखते रहें नमस्कार